तो hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Nifty बैंक के ऊपर नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए मेरे क्या व्यूज़ रहेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और इस चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पे Nifty और Bank Nifty के ऊपर एनालिसिस वीडियोस अपलोड करती हूँ, सपोर्ट रेजिस्टेंस के वीडियोस अपलोड कर देती हूँ, यहाँ तक कि शेयर मार्केट के रिलेटेड सारी अपडेट, सारी न्यूज़ आपको मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएगी। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। एक और इम्पॉर्टेंट बात, अगर आप Nifty और Bank Nifty के ऑप्शंस के अंदर काम करना चाहते हो और लर्निंग के साथ साथ अर्निंग करना चाहते हो, डेली एक फिक्स इनकम अर्न करना चाहते हो, तो आप मेरा प्रीमियम टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी मंथली फीस सिर्फ और सिर्फ फोर थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ है। और इसके बारे में आपको सारी जानकारी यहाँ पर इस पब्लिक Telegram Channel के ऊपर मिल जाएगी, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्रोवाइड की है। तो देखिए, इस ग्रुप के अंदर, प्रीमियम ग्रुप के अंदर आपको बेनिफिट्स क्या-क्या मिल रहे हैं। आपको लाइव मार्केट में सपोर्ट भी मिल रहा है। आपके अगर कोई भी पोजीशन में आप फंस चुके होंगे तो आपको वहाँ से कैसे निकलना है, क्या स्टॉप लॉस लगाना है, क्या आपका टारगेट रहेगा, कहाँ पर प्रॉफिट बुक करना है, इन सब के बारे में आपको यहाँ पर जानकारी मिलती है। तो इस ग्रुप में आपको लर्निंग भी होगा, ऑप्शंस के बारे में आप सीख भी जाओगे, प्रैक्टिकल ट्रेडिंग भी हो जाएगी और आपकी डेली इनकम भी चालू हो जाएगी। तो ये सारे बेनिफिट्स प्रीमियम ग्रुप के अंदर मिलते हैं। और प्रीमियम ग्रुप के अंदर जो भी मैं ट्रेड्स देती हूँ, जो फर्स्ट ट्रेड होता है वो यहाँ पर भी अपडेटेड होता है, तो आप चेक कर सकते हो। आज हमने फर्स्ट ट्रेड दिया था जो एक्टिव ही नहीं हुआ, thirty four thousand one hundred C का 380 के ऊपर बाइंग था, लेकिन वो एक्टिव नहीं हुआ तो हमने कैंसिल कर दिया ऑर्डर। और हमने जो सेकंड ट्रेड लिया था thirty four thousand one hundred P का, जो एकदम बराबर से एक्टिव भी हुआ टाइम पे, और उसके बाद में जाके सारे टारगेट्स भी अचीव हो चुके हैं। तो आप ये सारी चीज़ें चेक कर सकते हो, ट्रेड कब दिया था और टारगेट्स कब अचीव हो चुके हैं। साथ में मेंबर्स के प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट्स भी यहाँ पर आपको मिलेंगे।
और यहाँ तक कि जो बाकी के ट्रेड्स मैं प्रीमियम ग्रुप के अंदर देती हूँ उसके बारे में भी यहाँ पर स्क्रीनशॉट्स मैं अपडेट कर देती हूँ। तो हमने लास्ट ट्रेड जो लिया था वो जैकपॉट ट्रेड था। ये नॉर्मली जो जैकपॉट ट्रेड है वो बाकी अगर आप देखोगे तो सिर्फ एक्सपायरी के दिन मिलते हैं, लेकिन ऐसा जैकपॉट ट्रेड अगर एक्सपायरी के पहले मिलता है तो आपका कितना प्रॉफिट होगा ये आप चेक कर लो। सिक्सटी एट, सिक्सटी एट और सेवेंटी पे हमने 32,800 पी बाय किया था, जिसका मैंने टारगेट दिया था 75 और 80। और safe traders always book at first target, तो ये बात थी। और साथ में मैंने यहाँ पे मिनिमम क्वांटिटी भी दिया था। अगर आप इतने छोटे प्रीमियम में एक से दो लॉट के अंदर ट्रेड करोगे तो आपका क्या प्रॉफिट होगा। प्रीमियम अगर छोटा होता है तो हमें उसका फायदा लेना चाहिए ज़्यादा क्वांटिटीज लेकर, लेकिन ये रिस्की भी है। तो जो रिस्क ले सकते हैं उतने अमाउंट का तो वही लीजिएगा। तो विद इन अ कुछ minutes, within a five to ten minutes आप देख लीजिए 75 का टारगेट अचीव हो गया। मतलब जो मिनिमम 500 क्वांटिटीज थी उसका जो प्रॉफिट था वो मिनिमम एक पर्सन को 2500, 3000 तक गया। और अगर आप सोचो कि यहाँ पर बहुत बड़े-बड़े प्लेयर्स भी होते हैं जो ज़्यादा क्वांटिटीज लेते हैं, 700, 800, 1000, बहुत सारे लोग दो-दो हज़ार तक की क्वांटिटीज लेते हैं। तो आप सोच सकते हो विद इन अ 5 मिनट्स यहाँ पर कितना आपका प्रॉफिट होगा। तो ये सारी चीज़ें प्रीमियम ग्रुप के अंदर आपको मिलती है, तो इसीलिए प्रीमियम ग्रुप को ज्वाइन करना मत भूलिएगा। पेमेंट के बाद आपको करना बस ये है कि पेमेंट का स्क्रीनशॉट आपको इस नंबर के ऊपर व्हाट्सएप कर देना है ताकि मैं आपको ऐड कर सकूं। अगर आपको कुछ भी डाउट रहेगा तो भी आप मुझे इसी नंबर के ऊपर पूछ सकते हैं। I hope कि आपको समझ में आ चुका है। सो, अभी Bank Nifty का एनालिसिस चालू करते हैं। Bank Nifty की क्लोजिंग आई है 33,811 के पास। तो मैंने पिछले वीडियो में आपसे बात की थी कि जैसे हम चार्ट देख रहे हैं Nifty बैंक का, तो यहाँ से Nifty बैंक डेफिनेटली हमें इस तरफ आता हुआ जरूर दिखाई देगा। लेकिन यहाँ पर अगर आएगा तो थोड़ा कॉशियस रहिएगा क्योंकि यहाँ से एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है टुवर्ड्स 33,550। और आज वही हुआ, ओपनिंग बढ़िया थी, 34,126 के पास ओपनिंग थी, वहां से 34,147 तक ही Nifty बैंक गया क्योंकि 34,150 के पास एक रेजिस्टेंस था और रेजिस्टेंस फेस करके Nifty बैंक हमें बहुत टाइम तक 33,900 और 34,000 ये रेंज में कंसोलिडेशन करता हुआ दिखाई दिया। फिर जाके थोड़ी गिरावट हुई और फिर से 850 800 के पास रेंज बाउंड हो गया। यानी कि आज सीधा गिरावट हमें देखने को कम मिली थी। आज का जो लो था वो था 33,735 का और डेज लो से रिकवरी करते हुए 800 के ऊपर आकर Nifty बैंक आज बंद हुआ है और डेली चार्ट के ऊपर एक निगेटिव कैंडल फॉर्म हुई है। तो जैसे हमने सोचा था कि यहाँ से एक गिरावट देखने को मिलेगी, तो अभी इम्पोर्टेंट है कि नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में Nifty बैंक 33,750 का लेवल होल्ड रखें। अगर Nifty बैंक 33,750 का लेवल होल्ड रखता है तो फिर से एक तेजी देखने को मिलेगी टुवर्ड्स 34,050 एंड 34,150। अगर एक बार Nifty बैंक को 34,050 के ऊपर अच्छी बाइंग मिल जाती है तो यहाँ से जो अपसाइड के लिए टारगेट रहेगा Nifty बैंक का वो रहेगा 34,350 का लेवल। फिर डेफिनेटली इंट्राडे में भी Nifty बैंक हमें 34,350 तक भी जाता हुआ दिखाई दे सकता है। सो, अभी ऑप्शन चेन डेटा अगर देखें हम लोग Nifty बैंक का तो कॉल साइड में सबसे ज्यादा जो ओपन इंटरेस्ट है वो 34,000 के ऊपर है। कॉल राइटिंग की बात करें तो सबसे ज्यादा कॉल राइटिंग 34,000 के लेवल, लेवल के ऊपर हुई है। और पुट साइड में अगर देखें तो उतना बढ़िया सपोर्ट नहीं है कहीं पे, सिर्फ 85,000 का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है 33,000 के ऊपर। और पुट राइटिंग की बात करें तो हाईएस्ट पुट राइटिंग 25,000 की और 23,000 की हुई है 33,800 एंड 33,000 के लेवल के ऊपर। अभी अगर देखें तो देखिए अपसाइड के लिए Nifty बैंक के लिए 34,000 का लेवल इंपॉर्टेंट है, जैसे मैंने चार्ट के ऊपर से भी आपको कहा है। अगर 34,000 Nifty बैंक होल्ड रखता है या फिर इसके ऊपर सस्टेन कर लेता है तो एक अच्छी रैली हमें 34,300 तक देखने को मिलेगी। अदरवाइज अगर देखें तो देखिए 33,500 ये सपोर्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर Nifty बैंक इस लेवल से नीचे फिर से फिसल जाता है तो 33,000 का psychological important support Nifty bank test कर सकता है। तो अभी यहाँ से इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात करें Nifty बैंक के लिए तो देखिए फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट जैसे मैंने अभी आपसे कहा 33,750 का लेवल रहेगा। अगर कल ओपनिंग ही इससे नीचे हो जाती है तो यहाँ से 33,550 का लेवल Nifty बैंक टेस्ट जरूर करेगा और अगर सपोर्ट ये भी टूटता है तो यहाँ से 33,310 तक Nifty बैंक गिरता हुआ हमें दिखाई दे सकता है। अपसाइड की बात करें तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस 33,980 का लेवल रहेगा। अगर ये क्लियर हो जाता है तो 34,110 एंड 34,350 ये अपसाइड के लिए रेजिस्टेंस का काम करेंगे Nifty बैंक के लिए। तो जो भी लेवल्स बताए हैं अपने चार्ट के ऊपर जरूर मार्क कीजिएगा, आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। और अगर आपको कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ लिया करो, मैं आंसर कर दूंगी। सो I hope कि आपको वीडियो समझ में आ चुका है। सो, अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना।
वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूजफुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.